आज हम हिंदी में पढ़ने वाले हैं तक्षा 5 का चैप्टर नमर 9 कैसा शोर चलो यहाँ पर आपको एक चित्र दिया हुआ है तो चित्र में क्या है? यहाँ पर एक चाचा दिये हुए है जो पेड़ के नीचे सोय हुए है और यह पुरा क्या है? खेत है जो खेत है वो किसे बरा हुआ है? पुरी सबजियों से बरा हुआ है तो यह जो पुरा चैप्टर है वो पुरी सबजियों के बारे में है कि कौन-कौन से सबजिया अच्छी है जो कि सारी सबजिया अच्छी है लेकिन सारी सबजियों के अपने एक अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट है और उसके गुन है जो यहां पर बताये है बिर्जू चाचा ने अपने खेत में सबजिया वोई थी क्या वोया था सबजिया दोपर का समय था बिर्जू चाचा पेड़ की छाया में आराम से लेटे थे कि उन्हें नेंद आ गई दो पर का समय था, वो ठके हुए थे, इसलिए क्या हुआ था कि वो सो गए थे, ओके ठीक है, तो आराम से लेट है कि उन्हें नीन दा गई, तब खेत की सारे सबजिया खेलने के लिए इकटी हुए, क्या हुआ कि विड्जू चाचा तो सो गए, तो सबजियों ने सोचा कि चल उसने क्या कहा कि मैं सबजियों में सर्ताज, सर्ताज मतलब उसके बिना नहीं चलता हूँ, ऐसा, सभी सबजिया मेरे बिना अधूरे, उसने क्या कहा कि मेरे बिना सब अधूरा है, बच्चों, बुडों को मैं बहुत पाता हूँ, मैं सबको अच्छा लगता हूँ, चाट, चीप्स टिक्या जैसे चटपटी और मज़िदार खाने की चीजे मुझसे ही बनती है आपको पता ही है आप बनाती है घर पे चीप्स है टिक्या है जो किसे बनती है आलू से बनती है शकरकंद ने कहा मैं आलू का मीत रहूं मुझे भी लोग बहुत पसंद करते हैं आपने शकरकंद खाया ही होगा न वो स्वीट पोटेटो कहलाता है मुझे भी लोग बहुत पसंद करते हैं तब मटर उचल कर बाहर आ गए और कहने लगे हमें भूल गए मटर जो है वो उचल कर बाहर आ गए और क्या बुला कि मुझे भूल गए कई प्रकार की सबजियां पुलाव और चटपटी कचोरी में जान है हम कि उससे क्या क्या बनता है पुलाव कचोरी और सबजियों में भी हम क्या आयूस करते हैं मटर उसी समय लौकी और गाजर कुद पड़े कौन आया लौकी और गाजर राइता कोफते और हल्वा हमारे बीना कैसे बन सकते हैं क्या बोला उसने लौकी और गाजर से राइता कोफता और हल्वा वह इससे बनता है लोकी बोली ऐसा लोकी ने बोला गाजर ने बात काटती हुए कहा लोकी बोल ही रही थी तो गाजर ने उसकी बात काट ले और क्या कहता है हलवा तो मेरा भी बनता है क्या कहा उसने कि मेरा भी हलवा बनता है मेरा रूप रंग देखा है कितना सुन्दर लाल है रंग मेरा गाजर ने कहा कि मैं तो लाल कलर का सुन्दर हूँ नाम सुनते ही मूँ में पानी आजाता है कि मेरा तो नाम सुनते ही लोगों के मूँ में पानी आजाता है मुझे खाने से लोग क्या रेते हैं? स्वस्त रहते हैं यानि कि उसकी जो health है लोगों की अच्छी रहते हैं यहां सुनगर पत्ता गुबी आ गया ही मैं भी आरोगय के लिए उप्योगी हूँ क्या कहा है पत्ता गुबी में? कि मैं भी लोगों की health के लिए क्या हूँ useful हूँ सबजी के अलावा कचुमबर और सलाड में भी मेरा स्थान है कि पत्ता गूबी में से क्या क्या बनता है सबजी बनता है, कचुमबर बनता है और सलाड भी बनता है तो ये तनी सारी सबजी आई तो मेर्ची पीछे क्यों रहे भई वहां भी कहने लगी सभी चुब हो जाए किसने बोला मेर्ची ने क्या बोला कि सब चुब हो जाओ मेरे बिना आप सब क्या किमत क्या उसने बोला कि मेरे बिना आप सब क्या किमत वो तो है अगर सबजी में हो मिर्च ना डाले तो स्वाद अच्छा लगता है नहीं लगता है ना तो उसकी किमत तो बहुत है ही मेरे बीना सभी सबजिया फिकी है उसने कहा कि मेरे बीना तो सब फिका फिका लगेगा मैं पतली और चुस्त हूँ मैं दिखने में कैसी हूँ पतली भींडी भी अपनी कोमलता और अनुठे स्वाद की प्रशनसा करने लगी उसके बाद क्या आया मिर्ची के बाद भींडी उसने अपनी कोमलता और अनुठा स्वाद मतलब एक अलग प्रकार के स्वाद की प्रशेंसा करने लगी अब करेला कैसे चुप बैटा सारी सबजी तो आई थी बचा हुआ क्या कौन कड़वा करेला वो भी आए वह बोलने जा रहा था तो तमाटर ने उसकी बीच में ही रोग दिया करेला तो चुप रहे मुझे बोलने दे तेरा नाम सुनते ही बच्चे दूर भागते है क्या बोला उसने कि करेला बच्चों को अच्छा नहीं लगता वो उससे दूर रहते हैं आप मैंसे किसी को करेला अच्छा लगता है मुझे तो लगता है करेला खाना चाहिए हमारे हल्थ के लिए अच्छा है मेरा खटा मेठा सब को प्यारा लगता है कौन बोल रहा है टमाटर बोल रहा है कि मैं तो खटा मेठा हूँ इसले सब को प्यारा लगता हूँ यहाँ बात सुनकर करेला चिला आया अब यह टमाटर न क RI profit करने में लोग मेरा प्रयोग करते हैं किसका प्रयोग करते हैं करे ila का भी मार्या थजक करने में मैं मिन्यदी का Neo भी कर्णा भब नहीं में ज्याद सकिبةटा बनाते हैं तुना अक शीन साहने qagama कर दोस्त आप सबेस्टान कर अपने अपने स्थान पर उप यव योगी और सही है मिल जूल कर रहने में ही हमारी भलाई है क्या बोला कि हम सब सबजी आगर मिल जूल कर रहे तो ही हमारी भलाई है ये सारी सबजीयों को मिला कर बनाया कजूल